आज थोड़ा सा बाहर निकल के आया हूँ। थोड़ा हाईवे के किनारे एक बढ़िया सा शांत खेत है, लेकिन फिर भी वो ट्रक जो निकलते हैं वो अपना हॉर्न की आवाज़ यहाँ छोड़ ही दे रहे हैं, तो आपको सुनाई पड़े तो इग्नोर कर दीजिएगा। थोड़ी खुली हवा है, थोड़ा खुला मजा है, तो यहाँ आ गए। और बात भी जरा मजेदार है, वो खानों में खान तीस मार खान, ये तो सबको डायलॉग मालूम है। और मेरा डायलॉग क्या है? बीस में बीस silver bees, ETF में etf silver ETF. एक बात समझ लो, अगर silver bees की मास्टरी कर ली तो बारिश होगी पैसों की। और आज इसी पे बात होगी silver पे। अभी आपके सामने आ रहा हूं, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि वीडियो पसंद ही आने वाला है हर हालत में। नमस्कार, मैं आनंद राज त्रिपाठी और AnandBhaav फैमिली में बहुत बहुत स्वागत है। तो बात चांदी पे होगी, एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। वैसे मेरे दो वीडियो चांदी पर पड़े हुए हैं, एक पड़ा हुआ है 28 अक्टूबर 2022 का और एक वीडियो पड़ा है 9 मार्च 2023 का। अब मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि चांदी में अगर आपको सट्टा लगाने की आदत पड़ गई है, बहुत गंदी आदत है, ऑप्शन से भी पुरानी आदत है सिल-, silver में, चांदी में सट्टा लगाने की। और अगर ये आदत आपको है commodity में, mcx में चांदी खेलने की, तो यकीन मानिए कि वहां तो लॉस होता ही है। अच्छों अच्छों को मैंने बताया ना, जुए में लॉस होना ही है, चाहे वो commodity के फॉर्म में खेलो, ऑप्शन फ्यूचर फॉर्म में खेलो, कैसे भी खेलो, अगर लॉस हो रहा है तो एक चीज, और अगर फायदा भी हो रहा है तो भी मैं बता दूं, दावे के साथ ये बात कह रहा हूं कि अगर कैश में silver bees में काम कर लिया एक बार, तो आपकी ये याददाश्त पूरी तरीके से मिट जाएगी कि आप mcx में silver में ज्यादा प्रॉफिट कमाए थे, क्योंकि 110% ज्यादा सेफ्टी के साथ कैश में रह के silver bees में, silver ETF में पैसा कमाया जा सकता है। एक चीज, जो भी ये वीडियो देख रहा है और जो लोग मेरा टेलीग्राम चैनल को फॉलो करते हैं, तो मैं हमेशा वहां पर silver पे अपडेट देता हूं, क्योंकि वीडियो में पॉसिबल नहीं होता है बार-बार अपडेट करना, मतलब अपलोड करना वीडियो चांदी के, तो वहां पे टेलीग्राम कमेंट्री में मैं silver bees पे अपडेट देता रहता हूं। तो सच सच बताओ, जिस जिसने silver bees में काम किया है, कमेंट बॉक्स में लिखो कि कितना प्रॉफिट कमाया है। प्रॉफिट कमाया है 10-20% की नहीं। देखिए, थोड़ी सी बात अगर बीच में रिपीट हो जाए तो समझ लीजिएगा कि दो बार समझ लिया।
दांत मैंने पिछली बार वीडियो में बोला था 9 मार्च को कि दांत पेने कर रहा हूं और 61 में मैंने खरीदी थी silver bees 9 मार्च 2023 को, और मैंने बोला था कि ये 58 आएगी, 55 आएगी तो मैं और खरीदूंगा। लेकिन हुआ उल्टा, 61 से मैंने 70 के लिए बोला था कि 15 परसेंट कमा लेंगे, लेकिन मई में वो मैंने 76 में बेची। तो एक चीज याद रखिए कि silver bees में साल में चार पांच छह सात आठ मौके मिलते हैं 10-15 परसेंट की स्विंग करने के लिए। लेकिन मैं भी इतना एक्सपर्ट नहीं हूं कि सारे स्विंग को पकड़ पाऊं, लेकिन मैं मतलब भर के अगर चार पांच स्विंग पकड़ लेता हूं तो भी वो 40 परसेंट से ज्यादा रिटर्न बन जाता है। और ये मेरे मतलब मेरा कोई एक्सपर्टाइज नहीं है, ये परमात्मा की कृपा है, परमात्मा की शरण में रहते हैं तो यार प्रॉफिट होता है। तो जो 61 में खरीदी हमने, 62 में खरीदी, उसमें 25 परसेंट प्रॉफिट, 25 परसेंट प्रॉफिट लेके निकले हैं। एक चौथाई मतलब एक रुपए की चवन्नी लेके निकले हैं पूरी, सौ रुपए में पच्चीस रुपए खा के निकले हैं, ऐसे मोटा मोटा समझिए। इकसठ की छिहत्तर में बेची। और इसके बाद क्या हुआ silver में, आपको सबको पता ही है, silver फिर गिरी, हमने फिर दांत पेने किए, उधर देखो पैसे फ्री कर दिए। अब ये थोड़ी ना कि यार रोज एडिक्शन है उसी को देख रहे हैं कि नहीं खरीदेंगे खरीदेंगे, नो। अब बस धीरे से देख रहे हैं कि बेटा तुम सत्तर के नीचे फिर कब आओगी, silver रानी तुम कब आओगी। तो जब वो आई जून में, तब मैंने टेलीग्राम में अपडेट किया है, कोई भी ऐसी चीज नहीं बता रहा हूं जो पता ना हो, सब पता है आपको। टेलीग्राम पे अपडेट किया कि 67, 68 में ले रहा हूं, खरीदा मैंने, और उसको मैंने 20 जुलाई को कितने में बेचा है, 74 में बेचा है। फिर मैंने 10 परसेंट खा लिया। इसके बाद अभी 69 में खरीदा है अगस्त में, और वो अगस्त वाला भी मैंने पोपली अंकल के दोनों हाथ के लड्डू, यानी कि आधी क्वांटिटी मैंने silver की बेच दी है, जो 69 में लिए वो तिहत्तर रुपए साठ पैसे, 73.60 पैसा में बेच दी है। तो इधर छह सात परसेंट। इसमें एक बात और समझिए, थोड़ा यार अंधेरा हो रहा है, कॉम्प्रोमाइज कर लेना यार, है ना, थोड़ा लेट आया यार मैदान में तो अब वीडियो बना रहे हैं, कॉम्प्रोमाइज कर लेना अगर अंधेरा है, आवाज सुनाई पड़ रही है। तो silver bees में एक और कहानी होती है, देखो जिसमें बहुत अच्छा स्विंग ट्रेड करना हो उसकी एक जोड़ा, वो कहते हैं ना व्यापार में कि व्यापार में तीन पूंजी लगी होती हैं, एक पूंजी घर में होती है, एक पूंजी व्यापार में लगी होती है और एक पूंजी बाजार में लगी होती है। और रोटेशन से चलता है, जिनको मालूम है जो उधार माल देते हैं, जब वो पहला आ, माल की उधारी लेने जाते हैं तो नया माल लेके जाते हैं, नया माल दोगे तो पुरानी उधारी क्लियर होगी। वैसा ही silver bees में है कि डीपी में शेयर मैं हमेशा रखता हूं।
एक पूरा टुकड़ा सजा के इसलिए रखता हूँ कि सपोज़ मैंने आज शेयर खरीदा और कल ही रेट silver का बढ़ जाए कभी कभी ऐसा होता है तो जब बढ़ जाएगा तो मैं बेच नहीं सकता क्योंकि डिलीवरी नहीं आई है। और अब तो सेबी ने टी वन का कर दिया, बहुत तकड़ा, बिना डिलीवरी आए बेच दिया तो नुकसान होगा। और silver भी शेयर की तरह काम करती है तो डीपी में आती है, आपके डीमैट अकाउंट में आती है, कैश की तरह ट्रीट होती है शेयर की तरह। वो मैं कहता हूँ ना कि ETF शेयर जैसा मज़ा और म्यूचुअल फंड जैसी सेफ्टी, तो ये दोनों काम करती है। तो silver में एक चीज और है कि दांत हमेशा पेने करते रहो। और ये देखो काम कौन अच्छा कर सकता है, ऐसा नहीं है कि मैंने आपको बता दिया silver में आप भी अच्छा काम कर सकते हो। वो हर आदमी अच्छा काम कर सकता है जो नौ से साढ़े तीन रोज SHARE MARKET के अखाड़े में उतरता है। और मैं पिछले 20 सालों से नौ से साढ़े तीन बाजार में ही रहता हूं। तो जैसे ही मेरे रडार में आई, मेरा सेंसर एक्टिव हुआ, सोनार एक्टिव हुआ कि वो रेट गिर रहा है, रोज देखता रहता हूं, वैसे ही उसको धर दबोचता हूं और 10 परसेंट पंद्रह परसेंट का स्विंग मार देता हूं। अब की बार तो मैंने दस ही परसेंट नहीं आठ परसेंट मारा जान पूछ के, क्योंकि पोपली अंकल के दोनों हाथ के लड्डू लिए जो 69 की अभी मैंने silver ली है और 73.60 की बेची है, तो आधे शेयर जो बचे हैं silver के, वो झोला कारतूस में पिछहत्तर नब्बे में ही बेच दूँगा, 76 का भी नहीं इंतजार करूँगा और फिर बैठ के देखूँगा क्या हो रहा है। अगर और बढ़ी तो जो मेरे पुराने थोड़े रिजर्व हैं उनको बेचूँगा, क्योंकि थोड़े से silver bees रहते ही मैंने बताया आपको। तो इस तरीके से मैंने silver bees में टोटल कितना पैसा कमाया इस साल, आपको पता है कुछ? अभी बताता हूं। मेरे प्रॉफिट को जो मैं अब बता रहा हूं उसको पूरा मैच कर लीजिएगा अक्टूबर वाले वीडियो से। जब मैंने पहली बार अक्टूबर 22 में 2022 में चौवन पचपन छप्पन रुपए में silver खरीदी, तो उसको नवंबर में मैंने चौंसठ पैंसठ अड़सठ में बेचा। इसके बाद मेरे ख्याल से नहीं, चौंसठ पैंसठ में नहीं बेचा था, अट्ठावन रुपीज में बेचा था, क्योंकि ये पहला स्विंग हो गया, मतलब कि अक्टूबर से नवंबर तक का पहला स्विंग हुआ, ये छह सात आठ परसेंट का हुआ। जो इकसठ रुपए की रह गई थी, सिक्सटी वन की अक्टूबर की, वो मैंने बेची है फिर सत्तर रुपए के ऊपर फरवरी में, उसमें करीब मुझे चौदह पंद्रह परसेंट मिला। फिर मैंने मार्च में जो खरीदी, जो नौ मार्च को वीडियो डाला सिक्सटी वन में, उसको मैंने बेचा है सेवेंटी सिक्स में, उसमें चौबीस पच्चीस परसेंट मुझे मिला मुनाफा। फिर एक स्विंग मेरा हुआ जून में, जो मैंने खरीदा जुलाई में बेची, वो जो जुलाई में बेची उसमें दस परसेंट हुआ, और जो जुलाई के बाद अभी डिप आया था सिक्सटी नाइन का, वो खरीदी तो उसमें छह सात परसेंट आठ परसेंट मिला। तो अगर ये सारे परसेंट को जोड़ ले मुनाफा, तो ये मुनाफा जाता है पचास से इक्यावन परसेंट। अगर नीचे के लेवल पे लें कि वहाँ पच्चीस परसेंट नहीं भाई चौबीस मान लो, वहाँ पंद्रह परसेंट नहीं चौदह ही मान लो, वहाँ आठ परसेंट नहीं सात ही मान लो, वहाँ दस परसेंट नहीं नौ ही मान लो, तो ये फिफ्टी वन परसेंट आता है। और अगर मैक्सिमम तो पचपन परसेंट। मैं तो कहता हूं ये सब छोड़ दो, हमको साल में तीस परसेंट दे दे। मान लो इस बार परमात्मा बड़ा कृपालु था तो उसने पूरे पैसे बनवा दिए, पचपन परसेंट हो गए। हर साल तो पचपन परसेंट पचास परसेंट प्रॉफिट नहीं बन सकता, और अभी दो महीने बाकी हैं, अक्टूबर में मतलब सितंबर, अक्टूबर हो सकता है कुछ और बन जाए। लेकिन तीस percent, thirty to forty percent silver bees में मुनाफा हंड्रेड टेन परसेंट बन सकता है। शिद्दत से काम करो, मैं दावे से कहता हूं कि etf में इससे अच्छा etf है ही नहीं, पैसा बनाने की मशीन है। इधर से गन्ना डाला, उधर दो गिलास जूस तैयार, पीजिए गटागट गटागट। ठीक है, तो देखो, समझो और सीखो। जो वीडियो में बताता हूं, वो डायलॉग बोला था ना, देखो समझो, नहीं ये नहीं था, देखो ये लड़का चिंगारी कल बड़ा होके अगर हम सबको जला दिया तो क्या करेंगे, क्या करेंगे हम। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिए, पहले भी मैंने कहा था कि लाइक आपको पसंद आएगा कर ही दोगे, और बाकी सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को। रोज कोई ना कोई अच्छी चीज बताता रहूंगा। अगर ये silver bees की बात समझ में आ गई, पल्ले पड़ गई, तो फिर कुछ करना नहीं है, हर महीने पैसे मिलेंगे। बस साक्षी भाव से देखते रहो, परमात्मा की शरण में रहो, ज्यादा लालच मत करो तो महीने का खर्चा निकलेगा, एटलीस्ट किचन का खर्चा तो निकलेगा ही, सब्जी साग भाजी का। ठीक है, वीडियो समझ में आया हो तो अपने इष्ट मित्रों को भी शेयर कर देना। अगर वो इस तलाश में हो कि यार मेरे पास पचास हजार, एक लाख, दो लाख की पूंजी है, वो भी चार पाँच सौ हजार कमा सकते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही, नमस्कार। बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी मिलती रहे। ओके, शबा खैर।